दोस्तों ये है ridaex brand की 40 इंच की फुल HD TV और जो लॉन्च हो चुकी है कुछ खास और यूनिक फीचर्स के साथ। और आज के वीडियो में करेंगे इसको डिटेल में रिव्यू, देखेंगे कैसी है इसकी पिक्चर क्वालिटी, ऑडियो क्वालिटी, कैसे परफॉर्म करती है ओवरऑल। और वीडियो के एंड में दूंगा मैं आपको मेरा फाइनल कंक्लूजन, जिससे आप डिसाइड कर पाओगे कि आपको टीवी लेनी चाहिए या नहीं। तो सब कुछ होने वाला धमाल कमाल इस वीडियो में। लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, डरना शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. So let's get started. और दोस्तों मैंने कर लिया टीवी को स्विच ऑन और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लिखा गया है Arya 1, मतलब इस सीरीज का नाम Arya 1 दिया गया है ridaex brand की तरफ से। और अब यहाँ पे एक बार जल्दी से देख लेते हैं कि हमें बॉक्स कंटेंट में क्या मिलता है देखने के लिए।
बॉक्स में आपको टेबल टॉप स्टैंड मिल जाएंगे प्लास्टिक के, इसी के साथ ही साथ कुछ स्क्रूज इस टेबल टॉप स्टैंड को फिट करने के लिए और दो स्मॉल फ्यूजेस और कुछ पेपर वर्क जहां पे क्वालिटी चेकलिस्ट आपको दिया जाता है, जिसमें आप क्लियरली मेंशन है कि सारी चीज़ें चेक होके आपके पास पहुंचेगी। और उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि QR code दिया गया है इस प्रोडक्ट को एक्सेस करने के लिए, सारी स्पेसिफिकेशन आप वहाँ पे भी जाके वेबसाइट पे देख सकते हो। उसी के साथ ही वारंटी डिटेल्स, इस टीवी में आपको 5 साल की पैनल पे वारंटी मिलती है और 2 साल की बाकी सब कंपोनेंट्स पे और 1 साल पे रिमोट पे। और इसी के पीछे दिया गया है एक QR code जो यूजर गाइड का है इस टीवी का। और साथ ही साथ एक मिलता है मूवेबल वॉल माउंट, जिसे कहते हैं वेसा माउंट, और ये इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इसी के साथ ही साथ मिल जाते हैं हमें एक USB A to A cable. और यहाँ पे आप देख सकते हो हमें रिमोट मिल जाता है इस टीवी में दो दो, जिसमें एक है स्टैंडर्ड रिमोट और एक है दूसरा जायरोस्कोप वॉइस एनेबल्ड रिमोट।
दोस्तों आप बात करें इस टीवी के फिजिकल ओवरव्यू के बारे में तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मीडियम साइज़ के बेजल देखने मिल जाएंगे और बेजल प्लास्टिक के दिए गए हैं। नीचे आप देख सकते हो ridaex की ब्रांडिंग दी गई है इस टीवी में, प्लास्टिक के टेबल टॉप स्टैंड। और बात करें पीछे साइड के बारे में तो वहाँ पे आपको मेटल का फ्रेम देखने मिल जाएगा, मेटल की बॉडी है, जो कि एक बहुत अच्छी बात होगी इस टीवी की। बात करें यहाँ पे कुछ पोर्ट्स के बारे में तो इस टीवी में आपको 2 HDMI port दिए गए, 2 USB port दिए गए, लेकिन यहाँ पे टेक्निकली आपको एक ही पोर्ट मिलेगा यूज़ करने के लिए, क्योंकि जो बाकी एक HDMI port और एक USB port है, एक मदरबोर्ड से कनेक्टेड है और जिसका डायरेक्ट कम्युनिकेशन मदरबोर्ड से हो रहा है, और दूसरा जो है और एक CPU से कनेक्टेड है। तो यहाँ पे टेक्निकली आपको सिर्फ एक ही HDMI port और एक ही USB port use करने को मिलेंगे। और HDMI port की जब मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैं उसके वर्जन को कैसे भूल सकता हूँ, तो यहाँ पे 2.0 कंप्लायंट HDMI port आपको इस टीवी में देखने मिल जाएंगे। इसी के साथ ही साथ आपको जो HDMI port दिया गया है वो ARC है, मतलब ऑडियो रिटर्न चैनल है। तो यहाँ पे आप कोई भी होम थिएटर वगैरह आसानी से कनेक्ट कर पाओगे इस पोर्ट में। इसी के साथ ही बात करें अदर पोर्ट्स के बारे में तो इसमें आपको ईथरनेट का पोर्ट देखने मिल जाएगा, एक हेडफोन जैक देखने मिल जाएगा, इसी के साथ ही साथ ऑडियो वीडियो के पोर्ट्स दिए गए। तो ये सारी बातें हो गई पोर्ट्स के बारे में। और अब जल्दी से अब जाते हैं टीवी की तरफ और देखते हैं इसका यूजर इंटरफेस। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, ये सारे के सारे यहाँ पे लिस्टेड है होम स्क्रीन पर ही। और यहाँ पे गूगल क्रोम मिल जाता है ब्राउजिंग करने के लिए। और यहाँ पे देख सकते हो मोर ऐप्स का ऑप्शन दिया गया है, जहाँ पे जो भी मैंने ऐप्स इंस्टॉल किए इस टीवी में आपको सारे के सारे यहाँ पे लिस्टेड होंगे। तो यहाँ पे आप लोग देखोगे तो आपको लगेगा कि यहाँ पे काफ़ी ऐप्स जो आपके मोबाइल फ़ोन में होते हैं वो आपको इस टीवी में देखने मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो प्ले स्टोर मिल रहा है आपको फुल वर्जन प्ले स्टोर मिल रहा है, मतलब जो आपको पूरा का पूरा मोबाइल में मिलता था आप पूरा यहाँ पे यूज़ कर पाओगे सेम टू सेम इस टीवी में। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हॉटस्टार, VLC, zoom app भी है इस टीवी में। तो ये टीवी आती है एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ, 9 पाई वाला वर्जन दिया गया है। और अब यहाँ पे हम लोग प्ले करेंगे कुछ वीडियोस जिससे चेक करेंगे इसकी पिक्चर क्वालिटी, ऑडियो क्वालिटी कैसी है। तो उसके पहले एक झलक डालते हैं इसके स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन के ऊपर।
ये टीवी आती है फुल HD resolution के साथ, IPS panel लगाया गया है इस टीवी में, डायरेक्ट LED backlighting source के साथ आने वाली टीवी है। 350 निट्स की ब्राइटनेस निट्स दी गई है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया, लेकिन कंपनी का कहना है कि इसमें डायनामिक कॉन्ट्रास्ट यूज किया गया है। इसी के साथ ही साथ इस टीवी में आपको Dolby Vision and Dolby Atmos का सपोर्ट देखने मिल जाएगा और जो रिफ्रेश रेट है 60 हर्ट्ज का दिया गया है। कल टीवी के साउंड आउटपुट के बारे में तो यहाँ पे 20 वॉट के डाउन फायरिंग स्पीकर्स देखने मिल जाएंगे, DTS sound का सपोर्ट दिया गया है, 4 GB का रैम और 32 GB का इंटरनल स्टोरेज है। मतलब बहुत ही अच्छा काम किया गया है। मतलब यहाँ पे आपको गेम्स और ऐप्स दबा के आप यूज करो और धमाल करोगे इस टीवी में। इसी के साथ बात करें प्रोसेसर के बारे में तो यहाँ पे आपको एमोलॉजिक का क्वाड कोर प्रोसेसर देखने मिल जाएगा A55 वाला, और जो क्लॉक स्पीड दी गई है 1.91 गीगाहर्ट्ज की दी गई है।
तो दोस्तों स्पेसिफिकेशन को तो देख के लगता है काफ़ी हाई कॉन्फ़िगरेशन दिया गया है इस टीवी में। तो अब यहाँ पे हम लोग चेक करेंगे इसकी पिक्चर क्वालिटी को। तो यहाँ पे मैं एक प्ले कर लेता हूँ 4K video और देखते हैं कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कलर काफ़ी नेचुरल और रिच देखने मिल रहा है और जो पिक्चर क्वालिटी है काफ़ी विविड है, जो कि बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस देती है पिक्चर क्वालिटी के मामले में। और मैं यहाँ पे एक लाइट बंद कर देता हूँ तो जिससे आपको थोड़ा सा और अंदाजा होता है कि डार्क एरिया में कैसे परफॉर्म करेगी ये टीवी। तो दोस्तों हम सभी ने देखा कि 4K videos बहुत ही अच्छी तरह से प्ले हो रहे थे। ये फुल HD variant है लेकिन बहुत ही अच्छी तरह से अपस्केल करके हमें 4K videos play हो रहे थे और पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी, कलर्स नेचुरल और विविड देखने मिले। और बात करें जब टीवी के व्यू एंगल्स के बारे में तो व्यू एंगल्स भी कहीं भी तरह से कोई भी तरह से मार नहीं खा रहे, बहुत ही अच्छा व्यू एंगल्स है क्योंकि इस टीवी में लगाए गए IPS panel. सो अब एक बार चेक कर लेते हैं इस टीवी की सेटिंग्स में जाके क्या क्या ऑप्शंस हमें देखने मिल जाएंगे। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी वाईफाई मेरा कनेक्टेड है, तो यहाँ पे एक बार मैं जाता हूँ डिवाइसेस प्रेफरेंसेस में, यहाँ पे एक बार मैं जाता हूँ अबाउट के ऑप्शन में और यहाँ पे सिस्टम अपडेट, एक बार अपडेट चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे कोई, तो your system is up to date लिखा गया है, मतलब सारी चीज़ें अपडेटेड है इस टीवी में। उसके बाद यहाँ पे मेमोरी देखेंगे तो 4 GB का मेमोरी दिया गया है, बहुत अच्छी बात होगी। 4 GB का रैम, मतलब I don't think कोई भी ब्रांड आपको देता है। तो ये एक बहुत अच्छी बात लगी इस टीवी की। उसके बाद यहाँ पे आगे देखेंगे वर्जन के बारे में, तो यहाँ पे एंड्रॉयड 9 का वर्जन दिया गया है और एक बार यहाँ पे ओपन करके देख लेते हैं। सो एंड्रॉयड 9 ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आने वाली टीवी है। उसके बाद एक बार मैं जाता हूँ जल्दी से पीछे और यहाँ पे लैंग्वेजेस, तो ये सारी मतलब सेटिंग्स यहाँ पे आपको देखने मिल जाएंगे। और साउंड पे आते हैं बहुत ही जल्दी। यहाँ पे स्टोरेज में जाके देखेंगे तो यहाँ पे आपको 32 GB का इंटरनल स्टोरेज, अगेन ये आपको दूसरा कोई भी ब्रांड अभी तक नहीं देता, शायद एक ये टीवी आने के बाद बाकी ब्रांड्स भी देना चालू कर देंगे ऐसे कॉन्फ़िगरेशन। तो यहाँ पे आपको 32 GB का इंटरनल स्टोरेज एंड्रॉयड ऑपरेटिंग के सिस्टम के हिसाब से बहुत ही मस्त है, क्योंकि आप बहुत सारे गेम्स और ऐप्स डाउनलोड करके फुल एंजॉय कर सकते हो। डिवाइसेस प्रेफरेंसेस के नीचे ऑप्शन है रिमोट एंड एक्सेसरीज का, और यहाँ पे देख सकते हो कि आप ब्लूटूथ एनेबल कोई भी डिवाइस है आप इजीली कनेक्ट कर सकते हो, क्योंकि इस टीवी में ब्लूटूथ दिया गया है 4.0 वाला वर्जन। लेटेस्ट नहीं है, लेकिन अगर लेटेस्ट होता तो बहुत अच्छी बात होती, लेकिन इस टीवी में 4.0 वाला वर्जन आपको टीवी में देखने मिल जाएगा। और दोस्तों अब बारी आती है साउंड टेस्ट की, तो आप चेक कर लेते हैं कि इस टीवी की साउंड क्वालिटी कैसी है। 20 वाट का साउंड आउटपुट दिया गया है, डॉल्बी एटमॉस को भी सपोर्ट करती है ये टीवी। तो आप एक बार चेक कर लेते हैं कि कैसे परफॉर्म करती है साउंड के मामले में। तो दोस्तों हम सभी ने सुना इसकी ऑडियो को, तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा ऑडियो क्वालिटी के मामले में शायद उतना अच्छा मुझे नहीं लगा पर्सनली। इस टीवी को अगर आप लेने का प्लान करो तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा डेफिनेटली आपको एक साउंड बार या होम थिएटर की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी, क्योंकि उसके बिना ऑडियो का जो एक्सपीरियंस है इस टीवी का फीका पड़ जाएगा, क्योंकि मुझे उतना पर्सनली पसंद नहीं आया। काफ़ी लाउडनेस है लेकिन ऑडियो में, लेकिन जो बेस है वो काफ़ी कम लगा और जो साउंड इफेक्ट होता है और ये फिर जो एक्सपीरियंस होता है उतना अच्छा नहीं लगा इस टीवी के मामले में। तो यहाँ पे मेरा रिकमेंडेशन होगा इस टीवी के बारे में कि आपको एक साउंड बार या होम थिएटर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और मेरा स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन होगा इस टीवी को लेके। और दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पे कंटेंट प्रोवाइडर के बारे में। तो यहाँ पे Amazon Prime, Netflix, Hotstar, YouTube सारे के सारे जो ऐप्स, पॉपुलर ऐप्स है प्री इंस्टॉल आपको इस टीवी में देखने मिल जाएंगे। और आपको मैं एक डेमो दिखाता हूँ, मेरे पास नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन तो नहीं है लेकिन अमेजॉन प्राइम का है, तो एक वीडियो में आपको प्ले करके सैंपल दिखाता हूँ कि कैसे काम करता है। और ये टीवी में जब मैं बात कर रहा हूँ कंटेंट प्रोवाइडर के बारे में, तो ये गूगल सर्टिफाइड टीवी नहीं है, L1 certification इस टीवी का नहीं हुआ है। तो इस टीवी में आपको जो रेजोल्यूशन मिलेगा 480p पे ही आपको ये वीडियोस देखने पड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पे L1 certification इस टीवी का नहीं हुआ है।
दोस्तों ये सारी बातें होंगी इस टीवी से रिलेटेड। अब यहाँ पे बात करें इस टीवी के रिमोट के बारे में, तो इस टीवी में एक नहीं दो दो रिमोट मिलते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्टैंडर्ड रिमोट के बारे में। तो ये जब आप टीवी यूज़ कर रहे हो नॉन स्मार्ट टीवी मोड में, मतलब समझ लो कुछ सेटअप बॉक्स वगैरह कनेक्ट किया, तो उस समय इस रिमोट को आप यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे बहुत सारे बटन दिए गए हैं और मेरा एक्सपीरियंस उतना ज़्यादा अच्छा नहीं रहा इस रिमोट को लेके। और अब बात करें इस टीवी के स्मार्ट रिमोट के बारे में, तो ये काफ़ी अच्छा लगा, इसका नेविगेशन काफ़ी स्मूथ और यूज़र एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा। और यहाँ पे बहुत ही लिमिटेड बटन दिए गए और काफ़ी कॉम्पैक्ट और स्लिम और एकदम ट्रिम और हाथ में भी बहुत अच्छी तरह से बैठ जाता है। ग्रिपिंग बहुत ही अच्छी लगी इस रिमोट की और बहुत ही लिमिटेड बटन है जैसा मैंने कहा, और काफ़ी अच्छी तरह से काम करता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ जो मैंने ऑब्जर्व की इस टीवी में कि यहाँ पे जो वॉइस अनेबल्ड फीचर है उतनी एक्यूरेटली काम नहीं करता। आप प्रॉपर बोलोगे नहीं 2 या 3 बार तब तक वो अच्छे से काम नहीं करता। तो ये मेरा एक्सपीरियंस रहा इस वॉइस एनेबल्ड रिमोट फीचर को लेके। तो दोस्तों यही थी सारी डिटेल इस टीवी को लेके। और अब यहाँ पे बात करते हैं कुछ प्रोज और कॉन्स की जो मैंने ऑब्जर्व किए इस टीवी में। तो यहाँ पे सबसे शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रोज के बारे में। तो इस टीवी की सबसे अच्छी चीज़ लगी यहाँ पे कि इसकी पिक्चर क्वालिटी बहुत ही अच्छी लगी, व्यू एंगल्स बहुत ही अच्छे हैं, आईपीएस पैनल के साथ आने वाली टीवी है, ब्राइटनेस निट्स भी 350 निट्स की दी गई है जो कि एक बहुत अच्छी बात होगी। तो ये प्रोज हो गए इस टीवी के। और इसी के साथ ही साथ हाई कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे इस टीवी में देखने मिलेगा जो शायद आपको दूसरा ब्रांड नहीं देता, जिसमें आपको 4 GB का रैम और 32 GB का इंटरनल स्टोरेज। तो एक बहुत अच्छी बात होगी इस टीवी की। एडिशनली लुक्स भी इस टीवी के मतलब बहुत ही अच्छे नहीं है लेकिन काफ़ी हद तक अच्छे लगे। और इसी के साथ ही साथ कहना चाहूँगा सॉफ्टवेयर इंटीग्रेशन को लेकर, तो यहाँ पे ऐप्स वगैरह काफ़ी अच्छी तरह से लोड होते हैं, काफ़ी अच्छी तरह से इंस्टॉल हो जाएंगे और आपको फुल वर्जन प्ले स्टोर देखने मिलेगा। तो ये सारी बातें हो गई इस टीवी से रिलेटेड जो मुझे अच्छी लगी। लेकिन जहाँ पे अच्छी चीज़ें हैं तो वहाँ पे कुछ बुरी बातें भी होती हैं। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा इस टीवी की सबसे बुरी बात लगी इस टीवी का ऑडियो मुझे ज़रा भी पसंद नहीं आया। मैं पर्सनली रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर आप साउंड बार या फिर होम थिएटर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप ये टीवी लेने का प्लान कर रहे हो। इसी के साथ ही साथ दूसरा पॉइंट होगा इस टीवी को लेके कि जहाँ पे जो रिमोट का मैंने कहा कि रिमोट मुझे दो रिमोट का एक्सपीरियंस मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, वॉइस एनेबल्ड रिमोट उतना एक्यूरेट नहीं है और पर्सनली मुझे ज़्यादा पसंद नहीं आया। और बात करें अब टीवी के प्राइसिंग के बारे में जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक हमारे इंडियन कस्टमर के लिए, क्योंकि प्राइस अगर कितनी है उसके ऊपर ही डिसाइड कर पाएंगे कि हमें टीवी लेनी चाहिए या नहीं। तो इस टीवी की बात करें तो ये टीवी 40 इंच वेरिएंट का है, फुल HD variant है। और इसकी बात करें प्राइसिंग के बारे में तो यहाँ पे ridex ब्रांड ने प्राइसिंग अलग अलग रखी है। तो ये एक बेसिक मॉडल है तो इसकी प्राइसिंग आ जाती है 22,000 रुपये के आसपास। और बात करें इसके इलीट वर्जन के बारे में तो वो उसकी प्राइसिंग कुछ जाती है 26,000 के आसपास। तो इसके अलग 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 दिए गए, जिसमें बेसिक और एलीट मॉडल दिया गया है। तो स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो इसकी प्राइसिंग। और इसी के साथ ही साथ यहाँ पे ridaex brand ने और भी अलग अलग वेरिएंट लॉन्च किए जो QLED variants है, तो उसकी भी प्राइसिंग आप स्क्रीन पे देख सकते हो। तो ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी स्क्रीन पे। और इसी के साथ ही साथ आप यहाँ पे बात करें कैसे आप परचेस कर सकते हो इस टीवी को, तो परचेस करने का जो तरीका है काफ़ी अलग है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दी गई है उस पर आप क्लिक कीजिए और आप अपने लिए एक डेमो बुक कीजिए। और ये टीवी अभी फ़िलहाल लॉन्च हो रही है बैंगलोर में, और बैंगलोर में लॉन्च होने के बाद अगले महीने मतलब अक्टूबर में आपको ये टीवी देखने मिल जाएगी मुंबई, हैदराबाद और चेन्नई में, और बाद में धीरे धीरे बाकी सब सिटीज़ में ये आने वाली है। तो ऐसा कुछ प्लान है। तो फिलहाल के लिए अभी ये टीवी लॉन्च हुई है सिर्फ और सिर्फ बैंगलोर के। तो कोई भी बैंगलोर का जो पर्सन है उसको टीवी लेनी है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उसको क्लिक कीजिए। उसके बाद आप जाओगे इस टीवी के वेबसाइट पे, उसके बाद आपको वहां पे करना है बुक डेमो। और डेमो बुक करने के बाद अगर आपको डेमो देखने का टीवी अगर पसंद आया तो आपको ridaex brand की तरफ से दिया जाएगा एक कोड, और वो कोड लेके आप आइए घर पे, और घर पे आने के बाद ऑनलाइन आपको ये टीवी बुक करनी है। और उस समय आपको जो कोड दिया गया था स्टोर में, ridaex के स्टोर में, वो आपको इंसर्ट करना है बुक करते वक्त, और आप ऑनलाइन ये टीवी बुक कर पाओगे और कुछ ही दिनों में आपके टीवी घर पे ये टीवी डिलीवर हो जाएगी। तो ये इसका पूरा प्रोसेस इस टीवी को लेके। तो यहाँ पे इस तरह से आप बाय कर पाओगे। तो बाय करने का जो प्रोसेस है काफी अलग है। और यहाँ पे एक चीज मुझे अच्छी लगी इस ब्रांड की, जहां पे आपको कहा जा रहा है कि भाई आप पहले टीवी देखो उसके बाद ही लो। ये एक बहुत अच्छी बात लगी। मुझे लगता है शायद कोई ब्रांड होगा जो आपको सामने से बोला कि भाई आप आके टीवी देखो उसके बाद ही डिसाइड करो कि आपको लेनी है या नहीं लेनी। तो यहाँ पे एक ट्रस्ट फैक्टर बिल्ड हो जाता है इस ब्रांड का। एक बात मैं और कहना चाहूँगा इस टीवी की सर्विस को लेके या फिर इस ब्रांड की सर्विस को लेके, हालांकि इस टीवी की जो हिस्ट्री है काफ़ी ख़राब रही है, काफ़ी नेगेटिव रिव्यूज़ भी है, लेकिन मुझे लगता है कि शायद इस बार उस चीज़ों को इम्प्रूव किया गया है। आने वाले बोलते हैं ना टीवीज़ को लेके, जो भी टीवी सेगमेंट होंगे, जो भी इनके प्रोडक्ट्स होंगे, उसमें आपको सर्विस काफ़ी अच्छी दी जाएगी, ऐसा मैं उम्मीद करता हूं इस ब्रांड से। और इसी के साथ ही साथ कहना चाहूंगा इस बार कुछ सोच समझ के उन्होंने टीवी लॉन्च किए, तो शायद काफ़ी अच्छे हद पे आप बोलते हैं ना आपको सब कुछ अच्छा ही देखने मिलेगा सर्विस के मामले में, प्रोडक्ट के मामले में, और हर एक जो भी सपोर्ट है आपको अच्छी तरह से दिया जाएगा। तो दोस्तों यही थी सारी डिटेल इस टीवी को लेके। मुझे उम्मीद है कि आपको काफ़ी हद तक समझ में आ गया रहेगा और मैंने पूरी कोशिश की, वीडियो शायद थोड़ा सा लंबा हो गया रहेगा, लेकिन मैंने पूरी कोशिश की कि आपको हर एक चीज़ डिटेल में बताया जाए। इसी के साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, और जो लोग नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आपको हम मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही धमाकेदार कंटेंट के साथ। और जो लोग नए हैं भाई उनको सब्सक्राइब करके ही जाना है, और कुछ भी सवाल हो तो जरूर लिखिए कमेंट सेक्शन में, कोशिश करेंगे आपके सारे के सारे सवाल का जवाब देने के लिए। इंस्टाग्राम भी फॉलो करो क्योंकि वहां पे भी काफी कुछ टेक रिलेटेड अपडेट मिल जाएंगे। तो बस फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.